नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, कई दिनों से एक चीज़ चर्चा में चल रही है कि इंडिया की तरफ से एक मिसाइल फायर हुई जो Pakistan के अंदर जाके गिरी और Pakistan अब इस पे कह रहा है इंटरनेशनल कम्युनिटी को इंडिया के ऊपर एक्शन लेना चाहिए और बहुत सी बातें इसके ऊपर कही जा रही हैं, दोनों के तरफ से अपने क्लेम है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे और साथ ही जानेंगे कि Pakistan की क्षमता वाकया में इंडिया के मिसाइल को Track करने की नहीं है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों बताया ये जा रहा है कि एक BrahMos सुपरसोनिक मिसाइल का अनआर्म्ड वर्जन, जिसे प्रैक्टिस वर्जन भी कहा जाता है, Pakistan की टेरिटरी के अंदर लॉन्च हो गया, यानी कि वहां एक्सीडेंटली फायर हो गया इंडिया से। और उसके बाद में दोस्तों इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा चर्चा चल रही है। दोस्तों Pakistan का दावा इसके ऊपर अलग है, उसकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि इसके अंदर जो पहले से प्री फिल्ड डेटा होता है कि इसे कहाँ फायर होना है Pakistan के अंदर, उसी हिसाब से ये मिसाइल Pakistan के अंदर एंटर करी है। जबकि दोस्तों माना यह भी जा रहा है कि हरियाणा के सिरसा से राजस्थान के महाजन फील्ड तक इसे फायर होना था, लेकिन कुछ टेक्निकल फॉल्ट आने की वजह से ये अपने दिशा से भटक गई और Pakistan के अंदर चली गई। वहीं कुछ एक लोग ये भी कह रहे हैं कि प्री फिल्ड टारगेट के हिसाब से ये बिल्कुल सही जगह पर गई है, लेकिन हम इस पर किसी भी तरह का दावा सही नहीं ठहरा सकते। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह कहा है, स्पेशली मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अपनी स्टेटमेंट जारी करके कहा है कि हमने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी इसके ऊपर जारी कर दी है और जो भी इसका रिजल्ट आएगा, जो भी जांच में पाया जाएगा, उसके बारे में हम बताएंगे। और इसमें यह भी कहा गया है कि यह मिसाइल टेक्निकल मैलफंक्शन की वजह से एक्सीडेंटली फायर हो गई और Pakistan के अंदर चली गई। लेकिन दोस्तों ओवरऑल ये भी बात है कि इसके ऊपर कोई वारहेड नहीं लगा हुआ था, नहीं तो इससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता था। और सूत्र ये भी बताते हैं कि मिसाइल के अंदर पहले से ही सॉफ्टवेयर के हिसाब से बहुत सी चीज़ें फीड की जाती हैं, टारगेट इसके अंदर फीड होते हैं, इसके अलावा नए भी इसके अंदर ऐड किए जा सकते हैं और बहुत सी क्लियरेंस चाहिए होती है, कई स्टेप्स होते हैं जब इसे लॉन्च किया जाता है उससे पहले और काउंटडाउन स्टार्ट होता है और उसके बाद में ये मिसाइल फायर होती है। लेकिन दोस्तों इससे Pakistan के बारे में क्या पता चलता है? पहली बात तो वो झूठ बोल रहा है, दूसरी बात मिसाइल गिरने के बाद में ही उसे पता चला और अब वो नए नए प्रोपेगेंडा के हिसाब से आइडिया लेके आ रहा है, स्टेटमेंट दे रहा है, जबकि उसे मिसाइल का कुछ भी पता ही नहीं चला। जो ट्रेजेक्टरी Pakistan ने इस मिसाइल की दिखाई है वो बिल्कुल ही गलत है। इससे पता चलता है उनकी कैपेबिलिटी का कि उनकी कैपेबिलिटी जीरो है। इसके अलावा दोस्तों Pakistan के ही air vice marshal Tariq Zia ने जो वीरवार को एक अपना कमेंट दिया, उसमें उन्होंने कहा कि ये प्रोजेक्टाइल या मिसाइल 124 किलोमीटर Pakistan के अंदर ट्रैवल की, तीन मिनट चवालीस सेकंड का इसे समय लगा, लेकिन उनके एयर डिफेंस सिस्टम इस मिसाइल को Track नहीं कर पाए।
और इसके अलावा दोस्तों Pakistan के मेजर जनरल इफ्तिकार ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी थर्सडे को, उसमें दोस्तों उन्होंने जो भी बयान दिया मिसाइल के बारे में, लेकिन मिसाइल वेडनेसडे को Pakistan के अंदर गिरी तो 24 घंटे के बाद में उन्होंने बयान दिया और एक स्टेटमेंट जारी की। इससे भी पता चलता है कि उनकी कैपेबिलिटी क्या है। और सबसे बड़ा सवाल उठ रहा है जो Pakistan को चाइना ने अपना एयर डिफेंस सिस्टम दिया गया है, जिसका नाम एच क्यू नाइन है, जिसकी रेंज 120 किलोमीटर बताई जाती है, वो इस मिसाइल को बिल्कुल भी Track नहीं कर पाया। और इससे पहले भी जब इंडिया के जगुआर फाइटर जेट ने Pakistan के बालाकोट के अंदर फायरिंग की थी तो उनके रडार सिस्टम या एयर डिफेंस सिस्टम उन्हें नहीं पकड़ पाए थे। इससे Pakistan की कैपेबिलिटी का भी पता चलता है। और इसके अलावा कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इंडिया की मिसाइल्स की पावर का भी Pakistan को पता लग चुका है, क्योंकि ये तो एक प्रैक्टिस वर्जन ही था ब्रह्मोस मिसाइल का। एक्चुअल मिसाइल कितना जल्दी फायर हो सकती है और कहां तक पहुंच सकती है ये Pakistan को पता है। तो ऐसे में उसके अंदर से चिंताएं भी बढ़नी लाजमी है। धन्यवाद, जय हिंद।